कमलेज किचिन में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे ब्रेड के गुलाब जांवन ब्रेड के गुलाब जांवन बनाने के लिए हमें हिंचीजों के जोट परती है आएए देखते हैं यहाँ पर मनेच छै ब्रेड लिए हैं एक कटोरी चीनी, तीन चम्मच मलाई, एक कटोरी पानी, रिफैन कलने के लिए आईए सबसे पहले हम ब्रेड ब्रेडों को लेंगे, ये ब्रेड ले ली है मैंने, इन्हें काट लेंगे ये ब्रेड का जो ब्राउन वाला हिसा है इसे निकाल देंगे काट कर इस तरह से हमने सारी ब्रेड के ब्राउन पीस निकार दिये है अब इन ब्रेडों को बारी बारी तोड़के बावल में डाल लेंगे बहुत ही आसान है ब्रेड के गुलाब जामुन ब्राना बहुत ही आसान है बच्चे जिद करते हैं तो मीठा बनाने के लिए बहुत ही अच्छा है कि ब्रेड आम तोर पर घर पर मिल जाते हैं और इसके रसगुले भी बहुत टैस्ट लगते हैं हम सारी प्रेड करके तोड़ लेंगे इसमें हम मलाई डालेंगे मलाई हम थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे पहले दो चमस डाल लेते हैं अच्छा तरसे में मिला लेंगे इसको फिर एक चमस चोड़ा लेंगे इधन से हलका नरम आटा गून देंगे हमारा सबुले का डोबन के त्यार हो चुका है इसी हम अब एक तरफ रख देने तब तक हम चासनी के त्यारी करते हैं अब एक कटोरी चीनी डाल देंगे अब इसमें में एक कटोरी पन डाल देंगे अब तक हम चासनी बनती है हम रख गूले तियार कर लेते हैं एक बार फेसे इसको हलके हाथ से गून लेंगे थोड़ा टाइट लग रहा है यह जो बचा हुआ आदा चमच दूदा यह भी इसमें डाल देंगे हलके हाथ से अच्छितर से तयार कर लेंगे इसको रसगुलो का डोट तयार है अब बनाते हैं रसगुली इसके बारिक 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 टुक्रों में काट लेंगे हलके हाथ से गुलाई करेंगे इसके गुलाई करते हम एक बात का ध्यान रखने करना है कि यह फटने नहीं चाहिए हलके हाथ से हमने गुलाई किया है बिल्कुल अच्छा दो तयार हुआ है एक ही करके बुना के रख लेंगे इसमें कि अब बोल हमारी बन चुकी है एक दम से गुल बोल बनी है दो बहुत अच्छा तयार हुआ है इसमें कि अब आख दाल आख दाल के देखेंगे टेल को हमने धीमी आज पर करना है तेल हमारा तयार है इसमें हम अब हलका मीडियम आख देखाणा हम आज कर देंगे इसमें एक एक करके हम बॉल डालेते हैं हमारे छे ब्रेट में बारा बॉल तियार हो चुकी है दीमी दीमी आज पर हम उनको पकाएंगे हलका प्राउंट बने तक बर्तम को हम इसी तरह से हिलाएंगे चम्माचनी लगाएंगे इसमें चासनी भी देख लेते हैं कियार हुए कि नहीं चासनी भी बनने हाली है तोड़ा तेजाना चिकर देंगे तोड़ा तेजाना चिकर देंगे हलके ब्राउन होने लगे हैं थोड़ा सा और ब्राउन करेंगे हलके ब्राउन होने लगे हैं हमने गैस बिकुल लोफ लेम पे कर दी है दीमी कर दी है इसको दीमी दीमियाद पर पकाएंगे चासनी भी हमारी बन कर तयार है चासनी की गैस बन कर देंगे गुलाब जाम में ब्राउन हो चुके हैं गैस ओफ कर देंगे अब इन हम चासनी में गरम गरम को ही हम चासनी में डाल देंगे चासनी में से हम 10 मिंट के लिए डखते रख देंगे रसगुले बन चुके हैं बहुत ही टेस्टी रसगुले बने हैं आप देख सकते हैं अगर आपने आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिए मेरी वीडियो को लाइक कीजिए रसगुले बलकुल तयार हैं और जिससे आने वाली वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे और आपने दोस्तों को भी इसके बारे में जुरूर बताईए जिससे उनको जानकारी मिले धन्यवाद